अपठित का शाब्दिक अर्थ है जिसे पढ़ा ना गया हो। अर्थात पाठिक्रम से हट कर जो कुछ भी है वह अपठित के अंतरगत आता है। ये ऐसे गद्यांश या पध्यांश होते हैं जिने विद्यार्थियों ने पहले कभी नहीं पढ़ा होता। अपठित गद्यांश या पध्यांश पर आधारित प्रश्णों के उत्तर देते समय विद्यार्थी को निमनलिखित बातों का ध्यान रखना आविशक होता है। दिए गए अपठित गद्यांश या पध्यांश को दो-तीन बार ध्यान पूर्वक पढ़िये। उसके केंद्रिय भाव को समझने का प्रयास कीजिए। प्रश्णों के उत्तर संक्षेप में तथा अत्यंत सरल भाशा में देने का प्रयास कीजिए। उत्तर गद्यांश या पध्यांश के आधार पर हो। इसमें अपनी ओर से कोई विचार नहीं लिखिये। गद्यांश या पध्यांश का शीर्षक देते समय यह ध्यान रखिये कि शीर्षक उसके मूल भाव के आधार पर हो। अपठित गद्यांश एक दिन वन में घूमते समय राजा दुश्यंत ने बड़ा ही विचित्रद्रश्य देखा। उन्होंने देखा कि एक छे वर्ष ये बालक जिसका शरीर चंद्रमा की भाती उजवल था तथा उसका मुख सूरी के समान चमक रहा था वह निर्भय होकर शीर के शावकों से खेल रहा था। कभी तो वह उनको गोद में उठा था, कभी उनके मुह से अपना मुह रगड़ता, तथा कभी उनके मुह में हाथ डाल कर उनके दात गिनता था। उस बालक का साहस देखकर दुश्यंत आशर ये चकित हो उठे। उन्होंने ऐसा दृषिक कभी न तो देखा था और ना ही उसकी कल्पना की थी। उस बालक का नाम भरत था। जहां भरत ये क्रीडा कर रहा था, वहीं बड़े शेर और शेरनिया शान्थ होकर बैठे थे। स्वेम जब राजा दुश्यंत का साहस वहाँ जाने का न हुआ, तो उन्होंने बड़े प्रेम से संकीत देकर भरत को अपने पास बुलाया। पास आने पर दुश्यंत ने बड़े स्ने से पूछा, कहां रहते हो बीटा। भरत ने कहा, यहीं वन में अपनी मा के साथ। दुश्यंत ने पुना पूछा, क्या तुम्हें इन शेरों से डर नहीं लगता। भरत ने कहा, भला मैं क्यों डरूँ, मैं क्या कायर हूँ, ये सब तो मेरे मित्र हैं, अब तक दुश्यंत बालक भरत की मीठी वानी से मंत्र मुग्ध होने लगे थे प्रश्ण, वन में घूमते हुए दुश्यंत ने क्या देखा? ख, बड़ा विचित्र दृष्य, ख, हुँखार जंगली जानवर, ग, लंबे काले नाग को, ग, एक विशाल काय राक्षस उत्तर ख, बड़ा विचित्र दृष्य, बालक क्या कर रहा था? क, डर से रो रहा था, ख, फल तोड़ कर खा रहा था, ग, शेर के शावकों से खेल रहा था, ग, शेर के शावकों को भगा रहा था, उत्तर ग, शेर के शावकों से खेल रहा था बालक ने शेरों से न डरने का क्या कारण बताया क वह जंगलवासी है ख वह शेरों को वश में करना जानता है ग शेर उससे डढ़ते हैं ग वह कायर नहीं है उत्तर ग वह कायर नहीं है उच्वल शब्द का सही वण विच्छेद चुनो क वह जमा ज जमा ज जमा ज जमा ज जमा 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 जम ग उ जमा ज जमा अ जमा ज जमा ज जमा व जमा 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 उत्तर क, उ जमा ज, जमा ज, जमा व, जमा अ, जमा ल, जमा अ इस गद्यांज का उचत्शीर शक्चुनिये, क मीठी वानी, ख वीर बालक, ग दुश्यंत का साहस, ग खुंखार शेर उत्तर ख, वीर बालक, अपठित पद्यांश, डाल डाल पर उड़ना गाना, जिसने तुम्हें सिखाया है, सबसे मीठी बोली बोलो, ये भी तुम्हें बताया है बहुत भली हो, तुमने मा की बात सदा ही है मानी, इसलिए तो कहलाती हो, तुम सब चिडियों कीरानी शाम हुई घर जाओ कोयल, अम्मा घबराती होंगी, बार बार वे तुम्हें देखने द्वारे तक आती होंगी हम जाते हैं तुम भी जाओ, बड़े सवेरे आ जाना, हम तरू के नीचे नाचेंगे, तुम उपर गाना गाना प्रश्न, ये कविता किसको संबोधत कर लिखी गई है? क चिडिया को, ख कबूतर को, ग कोयल को, घ कवे को, उत्तर ग, कोयल को कोयल को चिडियों की रानी क्यूं कहा जाता है? क मीठी बोली बोलने के कारण ख गीत गाने के कारण ग सुन्दर दिखने के कारण ग मा की बात मानने के कारण उत्तर ग, मा की बात मानने के कारण बच्चा कोयल को जाने के लिए क्यूं कह रहा है? क, शाम होने के कारण मां बाट देखती होगी ख, अंधेरा होने पर रास्ता नजर नहीं आएगा ग, रास्ते में कोई बड़ा पक्षियों से खा जाएगा ग, दिये गये विकल्पों में से कोई भी नहीं उत्तर क, शाम होने के कारण मां बाट देखती होगी चार तरु शब्द के दो समानार्थी शब्द छांटिये क पौधा जाड़ी ख पेड़ व्रिक्ष ग विश्व पौधा घ व्रिक्ष फल उत्तर ख पेड़ व्रिक्ष इस पद्यांच का उचतशीर शक्चुनिये क चड़ियों की रानी ख कोयल को सीख ग सवेरे का गान ग सबसे मीठी बोली उत्तर क चड़ियों की रानी